आप सभी का मेरे इस चैनल पर पुनः स्वागत है। मेरा नाम varda narayan है, मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, टैरो कार्ड रीडर भी हूँ और आपके सामने दिसंबर 2020 के राशिफल लेके आई हूँ। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं मेष राशि के बारे में। आप सबने ध्यान रखना है, मेरे जो पुराने व्यूअर्स हैं वो तो जानते ही हैं कि जितने भी मैं प्रेडिक्शंस करती हूँ वो मैं चंद्र राशि के हिसाब से करती हूँ, यानी कि हमारे सनातन धर्म के हिसाब से आप लोगों की जो राशियाँ होती हैं, जो जन्म पत्रिका में आपकी राशि होती है, उसी को अपनी राशि मानते हुए ये प्रेडिक्शन सुनिएगा। यानी कि अगर मैं किसी की मेष राशि कह रही हूँ तो वो जन्म कुंडली से मेष राशि होना चाहिए, ये सन साइंस नहीं है, मून साइंस है। तो आइए हम शुरू करते हैं मेष राशि से 2020 दिसंबर का महीना कैसा रहेगा। तो मेष राशि 2020 दिसंबर का महीना कैसा रहेगा, सावधानीपूर्वक सुनिए। मेष राशि वालों के लिए कुछ ऐसा खास नहीं है कि मैं उन्हें ऐसा कुछ खास सजेस्ट करूं जिससे और ज़्यादा लाभ हो। आप जितनी मेहनत करेंगे उतना फल पाएंगे। दिसंबर के महीने में काफ़ी आप अपने पर्सनल स्पेस में रहना चाहेंगे, सबसे मिलते रहेंगे, लेकिन आपको थोड़ा पर्सनल स्पेस में रहना दिसंबर के महीने में ज़्यादा रुचिकर लगेगा। और जो भी आपका टैलेंट है उस टैलेंट को विकसित कीजिए। और अगर कोई काम नहीं कर रहा है और काम करने की सोच रहा है तो मैं उसको राय देना चाहती हूँ कि कोई भी आपकी ऐसी खूबी, ऐसा एक टैलेंट जो शायद आपने बहुत समय से ना प्रैक्टिस किया हो, उसको प्रैक्टिस करके कमाना भी आप शुरू कर सकते हैं। वो आपके लिए लाभदायी होगा। मैं ये नहीं कह रही कि बहुत कमाई होगी, लेकिन इनकम आनी शुरू हो जाएगी और धीरे धीरे कम से कम आपका अपना पर्सनल अच्छा गुजारा हो जाएगा। हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप स्वस्थ रहेंगे। दिसंबर के महीने में कोई खास आपत्ति आती नहीं देखी जाती है, किंतु फिर भी स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि आजकल कोरोना चल रहा है और वैसे भी वायु जनित रोग फैले हुए हैं पॉल्यूशन के कारण। तो कोशिश कीजिए कि प्राणायाम अच्छे से करें ताकि हेल्थ हज़ार्ड्स हो ही ना। सुबह अर्ली मॉर्निंग उठ के सबसे पहले आप अपना ब्रश वगैरह करके प्राणायाम कीजिए। प्राणायाम करने के बाद ही आधे घंटे बाद स्नान करके उसके बाद कुछ भोजन वगैरह पूजा वूजा के बाद आप लीजिए। उससे आपका शरीर और ज़्यादा इम्यूनिटी आपकी स्ट्रांग होती है। दवाइयों से तो लोग कर ही रहे हैं, खाने से भी कर रहे हैं, लेकिन प्राणायाम का मतलब ही यही है, एक ऐसी क्रिया जिससे प्राण आपके अंदर आते हैं, प्राण आपका प्रबल होता है। तो यदि अंदर से प्राण आपका प्रबल है तो वो वायरसेस से फाइट करने में आपकी बॉडी की रक्षा करता है। तो प्राणायाम कीजिए, करते हैं तो उसे बढ़ा दीजिए, उसको नियमित तरीके से करते रहिए। बाकी मेष राशि वालों के लिए ऐसी कोई परेशानी का विषय मैं नहीं देखती हूँ। और जैसा कि मैंने कहा कि आपका कोई एक टैलेंट जो आपने बहुत समय से यूज़ ना किया उसको यूज़ करना शुरू कर दीजिए। कर्म क्षेत्र में आप लोग के पास मेहनत के हिसाब से ठीक ठाक पैसा आता रहेगा, ना बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ना बहुत ज़्यादा लॉस।
तो किस चीज़ की कमी नहीं होगी, अच्छा समय निकलेगा दिसंबर का। तो चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए कि आपके लिए लकी कलर और लकी नंबर क्या रहेगा दिसंबर के मंथ में। तो दिसंबर 2020 लकी नंबर मेष राशि वालों के लिए रहेगा 8 और लकी कलर जो रहेगा वो रहेगा येलो। तो आप इन दोनों बातों का यूज़ करके अपना ये मंगलमय महीना और अधिक मंगलमय बना सकते हैं। तो मेरी तरफ से आप सभी मेष राशि वालों को हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।